आप सभी का दिहात्मर जोतिस के आज के अकारिक्रम में मैं आपके साथ देव भूमी रिशिकिस उत्त्राखंड से आचार आसीस हम बात करेंगे यहाँ पर आज जोतिस के कुछ मैं तो पहलों पर और उसमें भी हम आज बात करने वाले हैं विसेस कर राहू ग्रह को लेकर जैसे कि आपने टाइटल और थमनेल के माधिम से आप समझ चुक्य होंगे आपने देख लिया है कि राहू किन व्यक्तियों को सुफल और किन व्यक्तियों को असुब प्रिणाम देते हैं विसेस कर जब राहू की महादसा हो या फिर राहू की अंतर दसा हो आपने देखा हो बहुत सारे दर्सक हैं जो जोतिस के अच्छे जानकार भी हैं जोतिस में रुची रखते हैं दिल्चस्पी रखते हैं जिग्या से हैं उनकी मन में होती हैं और जोतिस पर लगाता रिसर्च कड़ते भी रहता है बहुत अच्छी बात है होना भी चाहिए लेकिन राहो की दसा में अक्सा आप में देखा होगा कि व्यक्ति को भहे लगता है राहो की दसा के बारे में विचार और चिंतन होते ही व्यक्ति को लगता है जैसे मानो नजाने कितना बड़ा पहाड जो उनके उपर गिरने वाला है एक भै कावाता बरन एक भै जैसा माहूल बना होता है और कई बार तो यूँ भी देखने को मिलता है कि जब कोई एस्टलोजर कोई जोत्ती उनकी कुणली के बारे में प्रिटिक्सन करते हैं तो तब उनको काफी हद तक बहुत जादा ड्रा भी दिया जाता है जो कि सर्वता अनुचित है लेकिन फिर भी आज हम इस एपिसोड में चर्चा करेंगे और समझने का प्रियास करेंगी कि किन जातकों को किन लोगों को राहू की मादसा अंतरदसा वर राहू के सुब और असुब परिणाम बुगतने पड़ते हैं तरशकों इस चर्चा को मैं आगे बढ़ाओ इससे पहले आप नए दरसा गया तो आप हमारी चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि आपको समय समय पर अध्याद पर जोतिस रेलेटेटर चैस प्राप्त होते हैं तो आई हम समझने का परियास करते हैं सबसे पहले तो जन्मकुणली के बाराई भाव में दिराभू बैठे हैं आपकी कुंडली के अंदर आप अपनी कुंडली खोल करके देख सकते हैं और उससे समंदित पॉइंट जो मैं यहाँ पर चर्चा कर रहा हूँ आप उसको समझ सकते हैं देख सकते हैं और आपकी जनन कुंडली कराओ का आधार क्या है और वहाँ उससे सम्मंदित दसाओं में क्या सुवासुप परिणाम देने वाले हैं उसको आप इसके अनुरूप समझने का पयास करें देखिए इस पर एक वस्तित रावू का जो प्रभाव उसको लेकर मैं अलग से भी चर्चा कर चुका हूँ स्वतंत रूप से आप उस वीडियो को भी जाके देख सकते हैं और रावू की महादसा की स्पेसल जो अलग वीडियो बनाई भी आप उसे भी देख सकते हैं लेकिन यहाँ पर सामने तक सुब और असुब परिणाम के करम बात करें तो रावू आपकी जन्मकुंडली में लगन हाउस में बैठे हैं तो कहीं न कहीं यहाँ पर यहाँ भी देखना उश्यक हो जाता है कि रावू स्वतंत रूप से बैठे हुए या पिर किसी ग्रह की साथ यूती करके बैठे हैं और सबसे महतुपून बात कि वो किसके घर में बैठे हैं जिस पर हम अक्सर विचार नहीं करते हैं ति तमाम पहलूं पर विचार करने के बाद ही हमें रावू फल की और बढ़ना चाहिए लेकिन हम लोग क्या करते हैं पर्टिकुलर किसी भाव पर हमने देखा यहां पर बैठे में हैं और हम सिधा उसके प्रेडिक्शन करने रगते हैं उसके फल के बारे में हम कतान करते हैं लेकिन जो सरवता उसके सही रूप का सही अगर हम सही विचार इस पर करें सही रूप को हम सही नियम को फॉलो करते हैं तो सबसे पहली सिस्तोती को समझना महत्वपूर्ण हो जाता है आईए अब हम बात कर लेते हैं किन लोगों को इसका सुप परिणाम मिले हैं जिन वक्तियों के आचरण में कहीं न कहीं जो करकस्ता देखी जाती है असुप संग जिनके जिवन में रहता है खानपान पर जिनकर अविसेश कर जो है कोई एक आपने देखाओगा बहुत सारी लोग अपने दैनिक दिंचरिया में हो या फिर उनके जिवन का एक हिस्सा बन जाता है जो की मादक पदार्तों का सेवन करना है या सुचिता पवित्रता के अंदर जो लोग नहीं रहते हैं कहीं न कहीं रहाव उन व्यक्तियों को ज़्यादा असुप परिणाम देता है मान लिया जाए कि धनभाव के रहाव है अब यहाँ पर स्वाभविक है वो पैत्रिक संपत्ति को लेकर विवात करेंगे प्रोपर्टि को लेकर वहाँ पर समस्या उप्पंगी और ऐसे व्यक्तियों को जिवन काल में देखा जाता है कि कहीं न कहीं वह जो पैत्रिक प्रोपर्टी है उसका लाव उन लोगों को नहीं मिल पाता है उनका विरौत देखा जाता है और जो सबसे बड़ी बार अपनी दसाकाल में वह व्यक्ति को कहीं न कहीं किसी प्रकार से रोगों की ओर भी धकेल करके लिए जाते हैं ऐसे इस्तिती में देखा जाता है कि अगर राओ के असुप परिणाम उस व्यक्ति को मिल रहें तो यह वी निश्चित है कि वह कहीं न कहीं अपने जीवन में द्धि भरमित है। अगर निश्ची तुरूप से उसने अपने जीवन के लिए कुछ नियम बना हैं कुछ रूल उसने बना ली हैं और उसी की अनुरूप वह चलता है आध्यात्मिक्ता उसके जीवन में है अच्छे लोगों का संग उसके जीवन में है आधर से जनों का संग उसके साथ में है तो काफी खर्त तक उसका जो दुस प्रभाव है वो खत्म हो जाता है क्यों इसके पीचे सबसे बड़ा एक जो लोजिक निकल करके आता है वो आप समझने का थोड़ा सा प्रियास करें क्योंकि ब्रस्पती जो ग्रह है वह अपनी आप में स्रिष्ट ताक्योर और स्रिष्ट जनो की ओर इसारा करता है धर्म कर्म की ओर और ज्यान की ओर इसारा करता है और उस ओर लेकर के जो जाता है वह ग्रह है देवगुरु रश्पती और व्रश्पती के घर को ही राहू अपना घर मानता है तो सीधी सी बात है कि राहू जब उनको आदर्स मानते हैं तो उसको भी जो व्यक्ति आदर्स मानेगा राहू उसको कभी भी यहाँ पर परिसान नहीं करेगा ये सबसे बड़ा और महत्वपूर्ण सुत्रे आप निकल करके आता है पस ये थोड़ा समझने का आप परियास करें ये सबसे बड़ा बड़ा सुत्रे आप और इसी लिए तमानकुण्णियों की अध्यन्द के दौरान जो है हम लोग देखते हैं कि अगर वह व्यक्ति कुसंग में पड़ा हुआ है तो राहू जनिदूस परिणाम उस व्यक्ति को भयानक इसको जो है छेलने पड़ते हैं कई हद तक जो है अगर वो ब्रस्पति के प्रभाव में है सुप प्रभाव में है अच्छे लोगों के प्रभाव में है तो राहू बहुत हद तक देखा जाता है कि उसके दुस परिणामों को यहाँ पर राहो के दुस्परिणाम जो उस व्यक्ति को नहीं मिलते हैं और अगर मिलते भी हैं तो उसकी मात्रा बहुत कम होती है तो इसलिए बंधों यहां पर दुस्परिणाम की जब बात आती है तो आप समझ चोके होंगे कि ब्रस्पती को जोकि वह आदर समानते हैं या मुख्य पॉइंट यहां पर निकल करके आता है ऐसी इस्तुति में आगर वह उससे सम्मंदित अपने जीवन में आचरन करता है तो राहो जनित दोसों से वह दूर रह सकता है और अगर वह इसके विपरीत है तो निश्चित रूप से राहो उसके धन भाव को समाब्त कर देगा धन से सम्मंदित प्रेसानियां महां पर उपन्न करेगा और जो पैतरिक संपत्ती को ले करके विबाध है या धन की अर्थ विवस्ता को ले कर हम बात करें तो ऐसे दसा में वह निश्चित रूप से अर्थिवस्ता को बिल्कुल चर्मरा करके रख देगा दुरगटनाओं जैसे यहाँ पर जो आसांकाई जताई जा सकती है जब जब गोचर के अंदर हो या दसाओं के अंदर हो मंगल जब उसके पास से गुजरेंगे तो निश्चित रूप से आप नौट कर लेजिए 100% एक्सिडेंट का ख़तरा दनेगा तो इसलिए इस प्रकार की जो एक संभावनाई निकल करके आती है और उसका जो परिणाम है अगर हम चाते हैं कि उसके दुस परिणामों से बचें तो जन्मकुणली का आप प्रोपर अधियन करें या किसी अच्छे जोतिस से आप उसका अधियन करवाए और फिर उससे सम्मनित उपाईयों को आपको चलना चाहिए कब किस इस्तुति में, कब इसके दुस परिणाम हो सकते और सबसे महतोपन बात तो यहाँ पर एक और भी मैं आपको कहना चाहूँगा जब कोई इस्तुति भिगड़ जाए उससे पूरुव ही हमें इसका आवलोकन करना चाहिए बहुत सारे लोग हमारे जन्मकुणली विश्टेशन के दौरान जब चर्चा करते हैं तो कहते हैं ठीक हमें इसकी जानकारी थी और पूरुमें इस प्रकार की आसंकाय थी लेकिन हम सचित नहीं वे या फिर हमें पहले भी इस चीज़ का पता था अरे जब आपको पता था तो आपको पहले ही साथना रेना चाहिए था लेकिन नहीं तब पश्टावा क्या करे जब चुडिया चुग गई की इसलिए अगर हमें उसकी जानकारी है उसके बारें पता है हम विग्य हैं तो निश्यत रूप से उसे संबंदिस दुद्रेमडिस हैं वो हमें अपने जीवन काल में उसको उप्योग करना चाहिए और सबसे बड़ा सूत्र मैंने आज जो आपको बताया कि राहुर से किन लोगों को भै है किन लोगों को उससे जो है दुस्परिणाम ज़्यादा मिलने वाले हैं और किसको दुस्परिणाम नहीं मिलने वाले हैं सबसे बड़ा अचूक सूत्र मैंने इस एपिसोड में आज आपके साथ में सेयर किया है तो आसा करता हूँ कि आज की जो संबंदी चर्चा थी उसको आप समझ पाएंगे इसके दुस्परिणामों को लेकर के अगर कहीं न कहीं आप अपने जीवन में इसका प्रभाव देख रहे हैं तो उसके लिए भी हमने स्वतन्त रूप से इसके उपाईयों को लेकर अलग से भी चर्चा की है और आज की एपिसोड में इतना ही कहना चाहूँगा कि भगवान सिव की आराध्रा और देव और गुरु ब्रामनों का सम्मान यहाँ आपके जीवन में राहू से बचने के लिए अचूक और एकमात राम बांड रास साबित हो सकता है आप इसके लिए देव गुरु ब्रामनों का सम्मान करें उनके आदर्सों पर चले और उनसे सलहा लेकर के चले तो आप यह मान के चले कि राहू का दस प्रतिसत भी दुस प्रभाव आपको नहीं मिलेगा और अनुचित खान पान और अपने संग का विसे साब इसमें दियान रखें तो आईए आज की जो चर्चा थी उसको आप लोग समझ चुके होंगे वीडियो से संबंदी कोई प्रश्ण आपके मन में होता है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं और व्यक्तिवत जांकर यह लिए आप हमारी वेबसाइट पर लोग इन कर सकते हैं यह लगातार नीची जो नमबर फ्लैस हो रहे हैं वहाँ पर वर्टसप पर आप समय ले सकते हैं अपाइटमेंट बुक करके और आप स्वतंत्री जूप से चर्चा कर सकते हैं तो आप सभी तरसक बने रहें फिलाल हमें दीजिए ज़्याज़त तन्यवाद